Gulab jamun तो हम सभी को बहुत पसंद होते हैं, फेस्टिव सीज़न भी चल रहा है। तो चलिए आज आप लोगों को बताती हूँ बहुत ही आसान तरीका gulab jamun बनाने का, क्योंकि हर टाइम तो हमारे घर में मावा वगैरह रहता नहीं है कि खोया हो और हम झटपट से बना लें। और खोए का बनाने के लिए थोड़े टिप्स और ट्रिक्स ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, परफेक्टली हाथ अगर चले तो ही अच्छे बनते हैं। तो आज बनाते हैं हम suji ke gulab jamun, जो कि बहुत ही झटपट से भी बन जाते हैं, बहुत इजी भी होते हैं और खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। कढ़ाई चढ़ा लीजिए, उसमें आधा कप हमने सूजी डाल दी है। सूजी को पहले हल्का भून लीजिएगा, कलर नहीं चेंज होना चाहिए, बस थोड़ा सा हमें तीन चार मिनट के लिए उसको भूनना है। उसके बाद एक कप उसमें दूध डाल दीजिए। जितना आप सूजी लेंगे उसका डबल आपका दूध होना चाहिए। और इसके बाद इसको हमें अच्छी तरीके से पकाना है, तब तक पकाना है जब तक कि बिल्कुल ये डो फॉर्म में ना हो जाए। और उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच घी, और घी डालने के बाद भी थोड़ा सा पकाएंगे। ध्यान रखने वाली बात यहाँ पे ये है कि जो आपका सूजी का डो है वो बिल्कुल सूखा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा चिपचिपापन रहे तभी आप अपनी गैस को बंद कर दीजिएगा और उसको ढक करके रख दीजिएगा। जब तक हमारा सूजी थोड़ा सा ठंडा हो रहा है तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो मैंने 300 ग्राम चीनी लिया है और 300 एम एल ही पानी लिया है। तो जितनी आप चीनी लें उतना ही पानी लें। इसके बाद इसको गैस पे चढ़ा दीजिए। पहले हाई फ्लेम पे चढ़ाइएगा। चीनी के घुलने के बाद पाँच से सात मिनट तक उसको मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे पका लीजिएगा। अब हमारी सूजी जो है हल्की हल्की गर्म है, बिल्कुल ठंडा नहीं होने दीजिएगा, हल्का गर्म रहने दीजिएगा। तब हम उसमें एक चौथाई चम्मच डाल देंगे इलायची पाउडर और एक चम्मच घी और डाल देंगे। और इसके बाद इसको बहुत अच्छी तरीके से मलेंगे। हमको इसको इतना मलना है कि ये बिल्कुल चिकना सॉफ्ट एकदम बिल्कुल डो फॉर्म में हो जाए। और जैसे लगे जैसे आप जब अपने मावे वाले gulab jamun बनाते हैं ना, तो जो डो तैयार करते हैं बिल्कुल उसी तरीके का हो जाना चाहिए, इतना सॉफ्ट होना चाहिए। ऐसा हो जाए कि बिल्कुल भी आपके हाथ में या बर्तन में कहीं भी ना चिपक रहा हो, जैसा कि आपको देख के ये लग रहा होगा। देखिए हमारे हाथ में भी नहीं चिपक रहा है, बर्तन में भी नहीं चिपक रहा है। और इसको हमने खूब मल मल करके बहुत देर तक इसको हमें अच्छी तरीके से इसको हमें गूँथ लेना है, इतना कि बिल्कुल भी मतलब इसमें कोई भी क्रैक्स वगैरह ना रह जाएं। और जब ये तैयार हो जाए तब हम इसकी छोटी-छोटी गोलियां बनाएंगे। गोलियां बनाने के लिए मैंने ये एक मेजरिंग टीस्पून जो होता है वो ले लिया है। हाफ वाला जो टीस्पून होता है वो लिया है, क्योंकि मुझे एकदम छोटे-छोटे वाले gulab jamun बनाने थे आज। इधर चाशनी देख लेते हैं। चाशनी में थोड़ा सा मैंने इलायची पाउडर डाल दिया है, फ्रेशली कूटा है तो मैंने जो छिलके वगैरह थे वो भी डाल दिए हैं। चिपचिपी सी चाशनी आपकी होनी चाहिए।
अब हमें जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात ध्यान रखने वाली इसमें ये है कि इसका घी का टेम्परेचर कैसा हो। देखिए, जैसे जो हम नॉर्मल gulab jamun बनाते हैं ना, तो उसमें हमारा घी का जो टेम्परेचर है वो बिल्कुल लो होना चाहिए, मतलब कि मीडियम में नहीं, लो होना चाहिए, हल्का बिल्कुल गर्म हो तभी हम उसमें डाल देते हैं gulab jamun. लेकिन ये गलती आप suji ke gulab jamun में नहीं करिएगा। suji ke gulab jamun में जो घी होता है, और मैं ये देसी घी में तल रही हूँ, आप रिफाइंड भी ले सकते हैं, लेकिन gulab jamun वगैरह देसी घी में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो जो आपका घी का टेम्परेचर है वो मीडियम गर्म होना चाहिए, और जब आप डालेंगे gulab jamun उसके बाद भी जो फ्लेम है वो मीडियम से हाई के बीच में होनी चाहिए। बिल्कुल लो फ्लेम पे suji ke gulab jamun नहीं तलिएगा, नहीं तो आपके gulab jamun बिल्कुल फट जाएंगे, क्योंकि ये सूजी है। और इसको जो है मीडियम से मीडियम फ्लेम पे रख करके आपको इसको तलना है। पहले आप डाल दीजिए अपने आप से, जब ये ऊपर आने लग जाए तभी इसमें कलछी लगाइएगा, और इसके बाद इसको अलट पलट करते हुए अपने आप से ये घूमने लग जाते हैं। जैसे जैसे ये तलते हैं बिल्कुल हल्के हो जाएंगे, झाग बिल्कुल कम हो जाएगा इसके ऊपर का। और इसके बाद इसको अच्छा सा गोल्डन कलर होने तक इसको तल लीजिए। तलने के बाद हमको डायरेक्ट इसको चाशनी में डाल देना है। एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखने वाली है कि जो चाशनी में आप डाल रहे हैं, चाशनी की फ्लेम एक बार फिर से ऑन कर दीजिएगा और इसको कम से कम चार पाँच मिनट तक इसमें पकने दीजिएगा। जो चाशनी है उसमें ये gulab jamun थोड़े से पकने चाहिए, उसके बाद अपनी चाशनी बंद करिएगा और इसके बाद दो घंटे के लिए इसको कम से कम इसमें डिप रहने दीजिएगा। आपके बिल्कुल मुंह में घुलने वाले gulab jamun बन करके तैयार होंगे। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही अच्छे बनेंगे अगर आपने इन टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करते हुए अपने gulab jamun बनाए। तो ये gulab jamun आप ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत अच्छे लगते हैं और बहुत झटपट बनते हैं।